तस्वीरों के जरी आपको बताएं कि आखर उत्तर प्रिदेश के बल्या में जो यह हादसा हुआ है वो कैसे हुआ है देखिए जो तस्वीरे सामने आई है कुछ इस तरीके की कि नाव जो थी वो पलट गई डूब गई और इसमें करीब जानकाली के मताबिक 30-40 लोग जो थे वो सवाती घटना की तुरंट बाद की तस्वीरे में आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से लोगों को बचाने के लिए वहाँ पर कवायत की जा रही है यह तस्वीरे लगातार में आप तक पहुंचा रही है हादसा जो हुआ बताय जा रहा है कि एंजिन फेलियर की वज़े से अभी बताया गया है लगातार अपडेट भी हो रहा है लेकिन यह तस्वीरे आप देखें किस तरीके से लोग जो है एकदम से हक्के बखके रहे गए जैसे ही हादसा हुआ जानकारे मिल पा रहे ही कि इंजन बंद हो गया हालां कि कारण क्या रहे है अभी तक साफ नहीं ह पाया है यह भी कहा जा रहा है कि जरूरत से ज्यादा लोग जो वह नाव में सवार थे तो सीधे हम आमित का रूख करते हैं अमित हमने तस्वीरे अपने दर्शिकों तक वह पहुचाई जिसमें सीधा सीधा साफ साफ यह दिख राए कि कोई वहां पे उस समय टीमें जिनको तैडने आता भी है उनको स्थानिय गोता कोर भी हम कह सकते हैं उनहीं लोगों ने लोगों की जान बचाई है को जो को स्थानिय गोता कोर ते जो इससलों नहीं रेस्टी आपर पहुंची है पुलिस के टीम जब मौके पहुची है तो एंडि एरफ और एसडी आरफ के टीम भी पहुंची है आदितनात ने भी इस पूरे मामले में संग्यान लिया है और फिलाल जो शुरुवाती दौर में rescue operation किया गया है वो इस्थानिय नाविक ने rescue operation किया और जो इस्थानिय नाविकों से बात चीत हुई है तो कई लोगों का कहना है कि तीन दरजन से ज्यादा लोग नाओ पर सवार तो फिलाल इस वक्त जो लोग डूबे हुए हैं उनको रेस्क्यू करके निकालने की है और फिलाल जीला प्रसासन यही काम कर रहा है एंडी आरेफ की टीम एस डी आरेफ की टीम मौके पर पहुंच गई है यह पूरा एक मुंदन का कारिकरम था बताये यह जा रहा है कि मुंद का कारिकरम वहाँ पर करने वाले थे लेकिन उसी दौरान यह हाथसा हुआ है काफी दुखत हाथसा है जिला प्रसासन आरेफ काई सवाल जिनके लिए जांक जो है वो की जाएगी उसके बाद ही उनकी जानकारी मिलेगी लेकिन दर्शकों को यह भी बताएगे कि क्या इसके लिए जिला प्रशासन ही जमिदार होती है जल पुलिस वहाँ पर होती है जल पुलिस लगातार गंगा में अपनी नजर innate के रखती है जिस नाओं में ढ़लोटेड होता है उस नाओं के सवारियो को उतारके दूसरे नाओं में बैठाती है इसके लिए जल पुलिस होती है वो उत्तरदाई होती है अब जाहिर तोर पर इस पूरे मामले पर जाच का विसा है और कितनी छमता की नाओ होनी चाहिए तो कईयों पर 20 होती है कईयों पर 30 होती है कईयों पर 25 होती है यह जाच का विसा है कि कितना बड़ा यह नाओ था तो फ इसके उप्रेशन को काम्याब बनाया जाए और जाद से जादा लोग को बचाया जा सके लेकिन जिस तरीके से आप जानकारी दे रहे थे कि मुंडन का कारेक्रम यहाँ पर चल रहा था क्या किसी तरीकी की प्रमिशन यहाँ पर ली जाती है ऐसे कारेक्रम के लिए, कितने लोग होने चहिए बोट में, क्या इस तरीकी की विदिश निर्देश दिये जाते हैं और क्या जब ना जाती है पानी के अंदर उससे पहले कोई चेकिंग होती है, बकाइदा, कि कितने तक परिवार हैं उन्हें सांतावना दिया और साथी साथ जीला प्रशासन को यह आदेश दिया है कि NDRF की टीम, SDRF की टीम के साथ जीला अस्पताल में हर मुमकिन बेवस्थाएं की जाए, सबको जल्द से जल्द रिस्क्यू किया जाए ताकि किसी भी तरीके से किसी को कोई परशानी ना हो तो फिलाल इस पूरे मामले में जैसे ही रिस्क्यू अपरेशन पूरा हो जाता है और अभी तक एक्जैक्ट नमबर कितने नाओं पर सवार थे वो किसी को नहीं मालूम है क्योंकि जो लोगों को अभी रिस्क्यू किया गया है वो अचेत अवस्था में अस् बलिया और गाजीपूर में आते हैं और उसके बाद गंगा नदी में वो मुंडन का करते हैं तो लेकिन जैसे ही जो लोगों को रिस्क्यू किया गया है उनकी स्थितीस ठीक होगी बातचीत करने लाइक होगी तो उसके बाद वो जब अपना बयान देंगे तब जाके साफ निकल कर सामने आएगा कि आखिरकार ये लोग कहां के थें कितने की तादात में सवार थें नाव पर क्योंकि जो प्रटेक्ष दर्सी हैं जो इस्थानिया नाविक जो वहां पर थें जुन्होंने नाव को डूपते हुए देखा उन लोग उनमें से भी विरोदवास हैं कई लोगों का ये कहना है कि तीन दर्सी करूंगी और साथ सा तस्वीरे जरादर्शिकों के एक बर फिर से ब्रीफ करते हैं मई का महीना है देश की किसी भी नदी का कोई जलस्तर कहीं भी नहीं बढ़ा है और ऐसा भी निये कि हवा विप्रीत हो और नाव इस वज़ज़ से कु शासनिक टीमों के तरब से बार-बार नाविकों को ये बताया भी जाता है चेताया भी जाता है अग किसने लापर वाही की है किसके लापर वाही के वज़ज़ से इतना बड़ा हाथसा और जब मुंडन कारिक्रम है तो कहीं ऐसा तो नहीं कि एक ही परिवार के लोग है और एक ही परिवार के लोग सवार है हाला कि इस बीट जो ये तस्वीर देख लिए जिसमें देखिए एक छोटा सा बच्चा बचाने की कुशिश कर रहा है और एक महिला इस पहिये को पकड़कर किनारे निकल रही है मतलब सरासरला पर रही हुई है बिलकुर ये तस्वीर जो साम पलट गई जानकारी ये है कि टेकनिकल फेलियर हुआ है इंजिन फेल होने की वज़े से लोगों को संभलने तक का मौका नहीं मिला और नाव अचानक से डूब गई इसमें कितने लोगों की संख्या इसमें सवार थी ये अभी तक जानकारी पुखता तोर पर नहीं मिल भी मौके पर पहुंच चुकी है, डीम पहुंच चुक है, तमाम प्रशास्तिक अमला पहुंच चुका है, लेकिन ये तस्वीर देखी आप किस तरीके से, जो स्थानिय गोता खोर है, वो ही लोगों को रहत और बचावकारे में मदद कर रहे हैं, जाद जाद लोगों को पर्मिशन दी जाती है, बकाइदा, क्या कोई पर्मिशन ली गई थी, क्या जानकारी मिल पा रही है, कौन ये लोग थे, क्या एकी परिवार के लोग थे? जाने दिया जाता है, इस बाबद गंगा नदी में जल्व पुलिस तैनात होती है, जल्व पुलिस लगातार निगरानी रखती है, ताकि कोई अगर हाथसा होता है, जल्व पुलिस तुरंत जो है, वो रिस्क्यू आपरेशन सुरू कर दे, उन लोगों को बचाना सुरू कर जो लोग चेक करने के लिए यहां पर होते हैं वो नहीं थे, और जो प्रतेक्ष दर्सी है, उन प्रतेक्ष दर्सीयों के मताविक, कि 35 से 40 लोग इस नाओ पराइज शवार थी है, कंगईों का यह भी मनना है, कि 3 दरजन से जादा लोग सवार थी है, उनका यह मनननाता, कि 40 इस से ज़्यादा लोग इस नाव पर सवार थे जिजिस के वज़े से ये हाथ सा हुआ है, हलाकि जिला प्रशासन ने अभी DM से मेरी बातचीत हुई है, तो DM ने कहा है, चार की मौत की पुस्टी DM ने करती है, जो थोड़ी दिर पहले, SP साब जो बलिया कहा है, वो तीन की मौत बता रहते हैं, लेकिन फिलाल DM ने चार की मौत की पुस्टी कर दी है, रिस्क्यू अप्रेशन लगातार जारी है मौके पर, NDRF की टीम मौझूद है, SDRF की टीम मौझूद है, स्थानिय नाविक मौझूद है, स्थानिय गुताकोर मौझूद है, जो लगाताल लोगों को बाहर निकालने का काम कर रहे हैं, लेकिन अभी भी कई लोग लापता हैं, कई लोगों को रिस्क्यू करना अभी भी बाकी है, मुकमंत्री योगी आदितनात ने संग्यान ले लिया है, मुकमंत्री योगी आदितनात ने मृतिकों को परिवार के पती संवेदना जाहिर की है मुंक मंतरी योगी आदितनात ने जिला प्रशासन से बातचीत करते हुए तुरंत रिस्क्यू आपरेशन सुरू करने के लिए और जिला अस्परताल में पूरी ब्यवस्था करने के लिए कहा है अमेत अमूमन हमने देखा है कि ऐसे हादसों के बाद भी जो नाविक होते हैं जो सवारियों को लेकर सफर कराते हैं गगा में वो कभी सबक नहीं लेते हैं उनकी मनमानी लगतार जारी रहती है इस हादसे के बाद क्या सबक लिया जाएगा क्या इनके लिए गाइडलाइन्स जो बनी हुई है उसको हर हाल में ये पालन करें इसका इसको लेकर खदम उठाये जाएगा लगता है आपको क्यूंकि किसी हादसे के बाद हमने ऐसे नाविकों को सबक लेते देखा नहीं है देखें रीवा कुछ महीने पहले आपको याद है ज्यादा देखें तक्रीबन 6-7 महीने होगे प्रयाग राज में इस तरीके का इक हादसा हुआ था शाम के वक्त हुआ तो वहां भी नाव पलट गए थी उसके बाद अब बलिया में इस तरीके का हादसा देखने को मिल रह हैं चार की मौत की पूस्टी कर चुके हैं इसके लावा कई की डूबने की खबर है रस्क्यू अप्रेशन लगातार जारी है तो नाविक इससे सबक लेते हैं कि नहीं देखें अगर सबक लेना होता है तो प्रयाग राज के इंसिनेंट के बाद ही वह सबक ले लिए होते ल आर्मी कारकरम में जो लोग शरीक होते हैं बीच गंगा में जाकर जो करते हैं उन्हें बैठा लेते तो नाविक को लेकर एक जरूर जिस तरीके से जल पुलिस को अलर्ट किया गया था जल पुलिस को कहा गया था कि वहा गंगा में हर एक स्पॉर्ट पर हर एक जगहों पर म चेक करें कि नाव पर कितने लोग सवार हों तो वहां पर प्रशासन के तरफ से कोई जल पूलिस के तरफ से कोई था नहीं तो फिलाल ये सब जाच का भी सह हैं लेकिन जो प्राथमिक्ता है इस वक्त सभी लोगों को रेस्क्यू करनी की क्योंकि मुखमंत्री योगी आधितना की वहाँ पर की जाये ताकि सभी लोगों को बचाये जा सके जिलास पताल में तुलंत लेकर जाये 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 लगातार जो गोता खोर है एंडी आरेफ की टीम है वो लोग जो है उन्हें लगातार रिस्क्यू करने में लगी हुए लेकिन अब गंगा में पानी काफी जादा था गंगा नदी काफी जादा गहरी है इस वज़ए से काफी जादा मशक्कत काभी सामना करना पढ़ रहा है का जादा दिक्कते आ रहे हैं रिस्क्यू आपरेशन में बहराल जो स्थानिय गोता खोर हैं जो स्थानिय नाविक है उन्होंने सबसे पहले रिस्क्यू आपरेशन सुरू किया और उसके बाद पुलिस वहाँ पर मौकी पर पहुंची है पुलिस को इस पूरे वाक्य की जानक है लगातार अपने दर्शुकों को कि किस तरीके से नाविक जो हैं गुस्थानिय नाविक वहां पर रिस्क्यू आपरेशन कर रहते हैं फिलाल चार की मौत की पुस्टी हो चुकी है और इनमें से चारों महिलाएं बताई जा रही है जिन लोगों को रिस्क्यू किया गया है फ आपके पास? किसी भी तरीके से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए तो लिया जा उनका इलाज हो चल रहा है लेकिन फिलाल आचेट अवस्था में है जैसे ही उनकी इस्तिती ठीक होगी बातचीत करने लाइक होगी वह जाहिट तर पर बताएंगे कि कि नाव पर कितने लोग सवार थे नाव कि 35 से 40 लोग नाव पर सवार थे कईयों का कहना है कि 30 दरजन से जादा लोग सवार थे कईयों का कहना है कि 40 से जादा लोग सवार थे तो एक्जाक्ट फिगर कितना है अब दरसल इन में से एक भी शक्स को अगर जैसे ही जल्द से जल्द हो साता है तो उसके बाद एक्जाक चल रहा था जानकारी मिल पा रही है कि मुंडन का कारेकरम चल रहा था और आप देखें यह तस्वीरे किस तरीके से रेस्क्यू अप्रेशन यहां पर सबसे पहले क्योंकि वहां पर स्थानिय गोता खोर जिसने भी थे वह मदद के लिए पारी में उत्ते हैं और देखें किस तरीके से लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है कुछ बच्चे कुछ महिलाएं जो है आपको तस्वीरों में नजर आ रहे होंगे इससे पहले वह नाओ जो पल्टी है क्योंकि बार-बार जानकारी मिल पा रही है कि इंजन खराब हो गया था टेक्निकल दिक्कत आ गई थी 30-40 लोग सवार थे क्या खशमता से जादा थे या नहीं थे कई ऐसे सवाल है जो अब निकल कर आ रहे हैं हालां कि देखे प्रात्मेकता यही है कि जल से जल तमाम लोगों को जो लापता है उन्हें पानी से बाहर निकाला जाए सुरक्षित उन्हें जिलास पताल क्योंकि इ अल्कुल समझ सकते हैं कि यह जो नाव है ना 30 लोगों इस पर सफर कर सकते हैं ना 40 लोग अगर 30-40 लोगों ने इस पर सफर किया इसका मतलब की सरासर लापरवाही है जिस जिस स्तर पे हुई है वहां से ही दक्कते आ रही है और मैं एक बर फिर से अपने सेयोगी आमेत कारो करूंगी आमेत मैं दो तस्विर अपने दर्शिकों को दिखा रही हूँ पहले तस्विर जिसमें नाव के साइस के बारे में थोड़ा बहुत आइडिया लग पा रहा है दूसरी तस्विर यह है कि स्थानिया गोता को जिसमें बच्चा देख रहा है मुझे वह बच्चा ए डियम के मुताबिक 30 से ज़्यादा लोग नाव पर सवार थें ज़्यादा तर लोग जो है जब नाव डूबी है तो जो रसी था उस रसी के सहारे अपने आपको बचाने की कोशिस कर रहते हैं और जो इस्थानिया नावीक थें वो इस्थानिया नावीक जो है उन्हों ने ज़्यादा तर लोगों को रिस्क्यू किया है फिलाल मौके पर रिस्क्यू अपरेशन लगातार जारी है और जो नावीक था बताये यह जा रहा है जो डियम के तरफ से जो अभी बात हुई है जो नावीक था जिसका नाव था वो उसके बाद से फरार हो गया है फरार हो गय इस बारे में जानकारी नहीं है फिलाल जिला अस्पताल जो है रिस्क्यू ऑप्रेशन उहां पर लगातार जारी कर रहा है लेकिन जो ऑफिसियल वर्जन अभी जिला प्रशासन के तरफ से आया है जो डियन ने कहा है कि नाव पर 30 लोग सवार थें तिंजन खराब हुई थी य चारो महिलाएं हैं और इसके लावा कई लोगों को रेस्क्यू किया गया है जैसे ही उनको होस आएगा उसके बाद उनसे जिला प्रशासन बातचीत करेगा पुलिस बातचीत करेगी और उसके बाद यह साफ हो पाएगा कि एक्जाक्ट नंबर फिगर कितने थे जो नाव प पा रही है कि उस पे 30 से 40 लोग उस नाव पर सवार थे अब जाच का ये पूरा विशह है कि आखिर उस नाव की क्रमता क्या थी क्या उस पर क्रमता से ज्यादा लोग सवार थे लेकिन इस बीट जो तस्वीरे हैं वो हम आपको इबर फिर से दिखाते हैं और समझाने की कोश लेकिन उनको बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि जैसे ही वो नदी में आगे बढ़ेंगे इस नाव ये नाव जो है वो पलट जाएगी डूब जाएगी देखे हम आपको कुछ तस्वीरे ब्लर करके भी दिखा रहे हैं क्योंकि इसमें बच्चे भी हैं और ये जिस तरी लोग खुद को बचाने के लिए रस्तियों को पकड़े हुए नजर आ रहे हैं दिखाई दे रहे हैं बिल्कुल आदेखे पूजा किस तरीके से वो तस्वीर हम दिखा रहें जब नाव पलट गई उसके उपर आप देखे किस तरीके से लोग जो है मशक्कत कर रहे हैं कि व तक हो उन्होंने प्रात्मिक्ता के तौर पर जो इस तरीके से बनाया लोगों की मदद वहाँ पर की है तो नदी के तेज धारा की बीच में अगर ये नाव पलट के इस तरीके से हो जाए लोग अगर उस पे सबार भी हो जाए तो फिर उनको वहां से बचा कर किनारे तक ला बाही हुई है और आपने तो एक और बड़ा अपडेट ये दिया है कि नाविक फरार हो चुका है यानि उसे मालूम है कि उसने गल्ती किया जो चार मुख पॉइंट जो निकल कर आ रहे हैं अभी तक सामने कि आखिरकार ये नाव डूबा कैसे तो सबसे बड़ा जो बताया इंजन फेल हुई है तो हवा तेश थी हवा के वज़े से उसका संतूलन बिगड़ा है और उसके बाद नाव डूबी है नाव के किनारों में जो रसी लगी होती है उस रसी के साहरे कई लोगों ने अपनी जान बचाने की कोशिस की है उसको पकड़ के रखे हुए तो ऐसे म अपनी नजल बना रखेगा तो फिलाल अपडेट यह है कि जाच की निर्देश दे दिये गए करीब 15 लोगों का रेस्क्यू कर लिया